आप सभी को होली पर्व की अनेकों अनेक और कोटिशः शुभकामनाएं। रंगों का ये त्योहार नई उम्मीदों के साथ में जीवन को लेकर चलने वाला हो। रंगों का ये त्योहार दृढ़ता के प्रतीक के रूप में हो। रंग जो आनंद के साथ में भी होते हैं, रंग जो सहजता को एक तरह से जीवन के भीतर लेकर चलते हैं, रंग जो चेहरे के ऊपर लगकर कई बार व्यक्ति की अपनी ही पहचान को लोगों के सम्मुख से कुछ समय के लिए दूर कर जाते हैं और एक अलग आभा के साथ लेकर चलने वाले होते हैं। यही रंग आध्यात्मिकता का प्रतीक भी है, यही रंग भौतिकता का प्रतीक भी है, ये ही रंग एक अलग रंगत के साथ में और रिश्तों को मिठास देने वाले भी हो जाते हैं। हम जीवन को रंगों के साथ में जोड़कर देखें तो ये बात स्पष्ट तौर पर समझ में आती है कि जिस तरह से आध्यात्मिकता की आवश्यकता जीवन के भीतर है, उसी तरह से भौतिकता की आवश्यकता भी है। रिश्तों में सहज होने की आवश्यकता भी है तो गहनता की आवश्यकता भी है। नौकरी पेशा जीवन में निष्ठा की ज़रूरत है तो वहीं पर कई बार खुद को एक कंफर्ट के साथ लेकर चलने के रिक्वायरमेंट भी है। ठीक उसी तरह से जब हम इन रंगों के साथ जीवन की तुलना करते हैं तो जो भी आसपास घुले मिले रंग हैं, जब होली के समय वो सम्मुख होते हैं तो एक इंद्रधनुष बनने लगता है रंगों का, और वो आभा हमको कहीं ना कहीं आकर्षित करने वाली होती है। और उसी रंगत के साथ जब हम जीवन को जोड़ते हैं तो आप देखिए अनंत आकाश के साथ में अपनी संभावनाओं को जोड़ने वाले हो जाते हैं। यही समय एक्सेप्टेबिलिटी के साथ में भी चलता है, स्वीकारोक्ति के साथ में भी चलता है। कोई रंग लगा रहा है और हम सहजता के साथ में हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दुविधा नहीं है, जो आ रहा है वो स्वागत योग्य है, जीवन जो दे रहा है वो हम अभिनंदन के साथ में स्वीकार कर रहे हैं, किसी भी गफलत के साथ में नहीं है। और जब व्यक्ति इस तरह की एक्सेप्टेबिलिटी के साथ में हो, ऐसी सहजता के साथ में हो, तो फिर आप देखिए जीवन के मायने बदलने लगते हैं। हम स्वयं के भीतर की जो अंतरतम के साथ में बसी हुई कई नकारात्मकताएं हैं उनको हटाने लग जाते हैं। यही कारण है कि इस त्योहार के साथ में स्वयं को जोड़ना और स्वयं को जोड़कर जो भी भीतर के भाव हैं कुछ समय के लिए उनको भूल जाना, हम क्या हैं उससे दूर हटकर जब हम स्वयं को देखते हैं तो एक नया स्वरूप साथ में होता है। अन्यथा सो कॉल्ड पोजीशंस के साथ में जो डेजिग्नेशंस के ऊपर हम चल रहे हैं, व्यापार में जो हासिल किया है, घर परिवार में उम्र के साथ में संबंधों के साथ जो सम्मान हासिल किया है, वो सबकॉन्शियसली इतना हावी रहता है कि हम उस घेरे से बाहर निकल ही नहीं पाते। इसी वजह से बारंबार ऐसी सारी ही चिंताओं को छोड़कर स्वयं खुद को एक अलग गति आज देने वाले हों, ये प्रयास हम ज़रूर करते चले जाएं, ये आपसे हम निवेदन करेंगे। पुनः इस एक बात पर गौर करने की आवश्यकता है कि यहाँ जो ये दिवस विशेष पूर्णिमा के साथ में चलता है, ये त्योहार विशेष पूर्णिमा के साथ अपनी रंगत को लेकर आता है, इसमें हम ध्यान की जो भावनाएं हैं उसको भी अपने साथ ज़रूर जोड़कर चलने वाले हों। पूर्णिमा के साथ में चंद्रमा की एक अलग पूर्णता के रूपक जुड़े होते हैं और वहीं पर फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की इस आभा के समय व्यक्ति जब भी अपनी चेतनाओं के साथ में ध्यान को अंगीकार करने वाला होता है, स्वीकार करने वाला होता है, तो वो जो अंतर चेतनाओं के साथ में बैठे हुए भय हैं उनको हटाने वाला हो जाता है। यहाँ सिर्फ होलिका दहन की स्थितियाँ नहीं रहती, व्यक्ति चाहे तो अपने भीतर के अहंकार को भी पूरे तरीके से समूल से हटाने का प्रयत्न कर सकता है। यहाँ संकल्प शक्ति की आवश्यकता रहती है। ऐसे त्यौहार जैसे कि दीपावली अमावस्या के साथ में तो होली पूर्णिमा के साथ में चलायमान होती है। ये बताती है कि हम किस तरह से जो ये लूनर और सोलर पोजीशंस चलती है इसके साथ में कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश करके भीतर के भावों के ऊपर भी नियंत्रण स्थापित करने वाले हो सकते हैं। ये यात्रा निजी आधार के साथ चलने वाली होती है। इस यात्रा के अंदर कितना भी बताया जाए, कितना भी पढ़कर चलने का प्रयास किया जाए, वो अधूरा रहता है। और जब भी इस यात्रा को हम स्वयं के भीतर तक जोड़ने वाले होते हैं तो एक अलग आभा अपने साथ जोड़ते चले जाते हैं। तो इस त्यौहार की इस विशेषता को अपने साथ आप जोड़कर जरूर चलने वाले हों। पुनः होलिका पर्व की शुभकामनाएं। और हम dainik rashifal की शुरुआत के पहले पंचांगीय व्यवस्थाओं की ओर चलते हैं। चंद्रमा सिंह राशि स्थान में चलायमान रहेंगे। पूर्व फाल्गुनी नक्षत्रीय परिधि का आधार है। बृहस्पतिवार रहेगा। फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष चलायमान, एक तरह से अपनी पूर्णता की ओर अग्रसर। और वहीं हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। नौकरी पेशा जीवन में यहाँ स्थिरता के साथ आप चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। आज के इस दिवस में जो कंफर्ट जोन मिला है आपको, उसका भरपूर तरीके से बेनिफिट उठाना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। यहाँ ये निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे कि खान पान पर नियंत्रण रखें और वहीं पर निवेश की प्रक्रियाओं में जल्दबाजी लेकर आने से बचें। घर परिवार के साथ जो इस त्यौहार में आपका जुड़ना हुआ है, इस एक मूल मंत्र को स्थापित करके चलें कि सहजता के साथ में सारी ही चर्चाओं में हम सम्मिलित होने वाले हों। अपने कंक्लूजन के साथ में चलने से बचना यहाँ अतीव आवश्यक रहेगा आपके लिए। संतान पक्ष के साथ बेहतर समय बीतता हुआ नजर आता है, ये भी एक पॉजिटिव फ्लो यहाँ आपके लिए बना हुआ है। इसमें कहीं पर भी कुछ और सोचने की आवश्यकताएं नहीं है। वृषभ राशि, प्रथमतया मन के भीतर के अज्ञात भय से विजय पाने की आवश्यकताएं रहेंगी, ये एक निवेदन। दूसरे आधार पर आप ये भी देखिएगा कि जिस भी कार्य क्षेत्र के साथ में आप संलग्न हैं वहाँ स्थिरता के मानक अपने साथ बनाकर रखने का प्रयास आप कीजिएगा। मानसिक तनाव की स्थितियों से दूर रहकर चलना आपके लिए बेहद ज़रूरी है।
यहीं पर वृषभ राशि के जातकों को कला संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में रुचिकर आधार मिल सकते हैं। सुबह सुबह का समय आपको ऊर्जावान करता चला जाएगा। आध्यात्मिक चिंतन के साथ स्वयं को जोड़ने का प्रयास कीजिएगा और वहीं पर जो भी कामकाज यहाँ एक्सपोर्ट के साथ में, आउटसोर्सिंग के साथ में जुड़े रहने वाले होते हैं, वहाँ पर भी आप अपने लिए किसी भी नए प्रयोजन को स्थापित करने से पूर्णतया बचें। भाइयों और मित्रों के साथ संबंधों के अंदर छोटी-छोटी बातें तनाव ग्रसित करने वाले नहीं हो, इस बात पर भी आप पूर्णतया गौर करके चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। और इसी के साथ हृदय संबंधी रोगों से जो भी महानुभाव पहले से ग्रसित रहे हैं उन्हें भी यहाँ काफ़ी हद तक ख्याल रखने की आवश्यकताएं रहेंगी। मिथुन राशि, प्रथमतया नौकरी पेशा जीवन में जो चिंताएं लंबे समय से चल रही थी, त्योहार के समय वो व्यग्रताएं कम होती चली जा रही हैं। भाग्य का सहयोग यहाँ आपके साथ बहुत अच्छे से बना हुआ है और वहीं पर किसी भी संकल्प शक्ति के साथ आप चलना चाहते हैं, अपने रूटीन में किसी भी प्रोग्रेसिव अप्रोच को आप लेकर आना चाहते हैं, उस लिहाजा ये समय आपके लिए व्यवस्थित है। फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को अपनाकर चलने का आप प्रयास करते चले जाएं। और वहीं आप ये भी देखें कि जो भी कामकाज आपके लिए लंबी दूरी की स्थितियों के साथ में जुड़े होते हैं, वहाँ पर भी प्रोएक्टिव रहकर प्लानिंग करने की आपको रिक्वायरमेंट रहेगी। उसके बाद में ही अपना डिसाइसिव मोड आगे बढ़ाकर आप चलिएगा। यहाँ जो मस्कुलर पेन से संबंधित समस्याएं होती है और कई बार बहुत ज़्यादा ट्रैवल की वजह से जो फिजिकल फटीग निकल कर आता है, उससे भी आपको संभलने का पूरा पूरा प्रयास करते चले जाना चाहिए। आध्यात्मिक चिंतन यहाँ अपने शीर्ष को आपके साथ में लिए हुए रहेगा। कर्क राशि, प्रथमतया धनागमन संबंधी स्थितियों में आपके लिए यहाँ पर वृद्धि नजर आती है। आकस्मिक धन लाभ के प्रयोजन आज भी स्पष्ट तौर पर आपको यहाँ वृद्धि के साथ लेकर चलने वाले होंगे। व्यापारिक जीवन के अंदर यदि अधिक समय बिताना पड़ता भी है तब भी आप वहाँ सहज रहने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि फाइनेंशियल बेसिस के साथ में आप खुद को स्ट्रांग होल्ड देने वाले होंगे। जिस इनोवेशन के साथ में आपने चलने की शुरुआत की थी, अब वो यहाँ आपको बेनिफिट के अप्रोच की ओर लेकर जाने वाला रहेगा। यहाँ वाणी अधिकार के साथ में चल रही है, जिसकी वजह से किसी भी व्यक्ति विशेष को कन्विंस करते हुए आगे बढ़ना है, उस लिहाजा भी ये समय आपके लिए सहयोगी है। रचनात्मकता अपने एक अलग प्रखर आधार के साथ में चल रही है और वहीं आप आजीविका का कोई भी नया माध्यम विकसित करना चाहते हैं, घर परिवार के साथ उन चर्चाओं को बढ़ाया जा सकता है। सिंह राशि, आत्मविश्वास में निरंतर आपके लिए वृद्धि रहने वाली होगी।
ये ही वो समय अंतराल है जो व्यापारिक जीवन के अंदर आपको बेहतरी देता चला जा रहा है। भाग्य का सहयोग आपके साथ बना हुआ, क्षमताएं निरंतर बढ़ोतरी के सिरों को अग्रगामी करती चली जा रही है। सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि ये ही वो अंतराल है जहां आपके लिए सर्वांगीण लाभ में वृद्धि रहने वाली होगी। स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में आप यहां मजबूती प्राप्त किए हुए हैं, परंतु ये ध्यान रखिएगा कि रेगुलर रूटीन की जो एक्सरसाइज आदि आप अपना कर चल रहे हैं उसमें कहीं पर भी कोई गफलत निकल कर आने वाली नहीं हो। आप जुडिशरी संबंधी किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यहाँ पर जो निर्णायक स्तर के ऊपर आपको सकारात्मकता मिलनी चाहिए वो आपके साथ में जुड़ी रहने वाली हो सकती है। विद्यार्थी वर्ग यहाँ अपनी एकाग्रता में कोई भी बाधा देखता है तो ध्यान की ओर जाने का प्रयास आपको ज़रूर करना चाहिए। इस एक बात पर आप गौर करने वाले रहें। कन्या राशि, प्रथमतया आकस्मिक खर्चों के ऊपर नियंत्रण रखकर चलने का प्रयास आप करते चले जाइएगा। फ्लेक्सिबिलिटी के अप्रोच को अपनाकर चलना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। और वहीं आप ये भी देखें कि इस समय अंतराल के अंदर जो ऋण संबंधी कोई भी निर्णय के साथ में आप अपने जीवन को लेकर चल रहे हैं उसमें भी बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होकर चलें। लग रहा है कि ये निर्णय दुविधाएं दे सकता है, वहीं रुक जाना आवश्यक है। यहाँ जो आप स्वयं को विदेश संबंधी कार्यों के साथ में किसी भी इंस्टेंट अप्रोच में लेकर चलना चाहते हैं, वहाँ से भी आप एक स्लगिश फ्लो बनाकर रखने का एक तरह से प्रयास करें। भाग्य का सहयोग यहाँ आपके साथ ठीक-ठाक स्थितियों के साथ में है, तो वहीं इच्छा शक्ति नकारात्मकता के साथ में है। ये होना नहीं है और हम कैसे वहाँ कुछ कर जाएंगे, ऐसी नकारात्मकता से आज आप दूर रहने का पूरा पूरा प्रयास करने वाले हों, ये एक निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे। तुला राशि, सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में आपके लिए वृद्धि बनी हुई है। त्योहार के इस दिवस विशेष में जो संबंध बहुत पहले पीछे छूट चुके थे वहां से पुनः जुड़ाव की स्थितियों को देखना आपके लिए काफ़ी हद तक बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य में आज यहाँ आप स्वयं को काफ़ी हद तक संभालने का प्रयास कीजिएगा। खर्चों पर नियंत्रण की भी ज़रूरत रहेगी। शत्रु यहाँ आपकी सोच पर हावी हो सकते हैं, इस एक बात से आपको संभलना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कई बार छोटी-छोटी बातें उस स्तर के ऊपर व्यक्ति को परेशान कर देती है कि वो मानसिक तनाव में घिरता चला जाता है। उससे आप संभलिएगा। भूमि संबंधित कोई भी निर्णय लेना है या कोई और ऐसे कामकाज के साथ में निवेश की प्रक्रियाओं को अपनाना है, आपसे निवेदन है कि यहाँ धैर्य के साथ में आगे बढ़ें। वैसे भी होलाष्टक की स्थितियाँ हैं, इसी वजह से और रुक कर चलना आपके लिए बेहद आवश्यक है इस तारीख विशेष में भी। वृश्चिक राशि, रक्त संबंधी विकारों से सावधान रहें, खानपान पर नियंत्रण रखकर चलें। व्यापारिक जीवन के अंदर किसी भी तरीके की खरीद फरोख्त के अंदर जल्दबाजी दिखाने से बचें। संतान पक्ष और गृहस्थ पक्ष के साथ जो सेल्फ जस्टिफिकेशन की अप्रोच निकल कर आती है कि हम ही सही हैं, अगला कैसे सही हो सकता है, हमारा अनुभव अनुभव है और अगले व्यक्ति के पास में अभी अनुभव कैसे हो सकता है, ऐसी दुविधाओं से आप संभलिएगा और वहीं पर नौकरी पेशा जीवन में आज के इस दिवस विशेष में भी कोई इंटरव्यू जैसी अप्रोच सामने निकल कर आती है, अपनी संभावनाओं के साथ में जुड़ने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए रहने वाली होंगी। इसमें कोई भी इनकार की प्रवृत्ति दूर दूर तक भी नहीं। आप इस बात पर भी गौर करें कि ये समय अंतराल आपके लिए आकस्मिक तौर पर यात्राओं को लेकर आ सकता है, उसमें भी आप रिएक्टिव होने से पूर्णतया बचते चले जाइएगा। ये आपके लिए काफ़ी हद तक ज़रूरी रहेगा। और वहीं पर हायर एजुकेशन के साथ में जुड़ा हुआ कोई भी निर्णय आप आगे बढ़ाना चाहते हैं, गतिमान हो सकते हैं आप। धनुराशि, भाग्य का सहयोग आपके साथ बना हुआ। कामकाजी जीवन में जो लोग अभी तक आपके लिए विद्रोह के साथ में चल रहे थे, अब वो साइडलाइन होते चले जाएंगे। आप यहाँ एकांत को आज अधिक पसंद करने वाले होंगे। घर परिवार की ओर से कोई भी महत्वपूर्ण सलाह मिलती है, उसको आप जीवन के भीतर प्रविष्ट करवाने वाले ज़रूर हों, ये एक निवेदन है। व्यापारिक जीवन के अंदर जिस तरह की प्रगति को आप देखना चाहते हैं, वो जब साथ में हो तो हम अपनी पूरी ऊर्जा के साथ चलने वाले हों। लोग भटकाव दे भी रहे हों, हम हाथ जोड़कर वहाँ से साइडलाइन हो जाएं, ये आवश्यक है। सुबह सुबह जितना जल्दी आप रूटीन शुरू करेंगे, उतना ही आज के इस दिवस को स्वयं के लिए कंस्ट्रक्टिव बेस के साथ लेकर चलने वाले होंगे। नई उम्मीदें आपके साथ में यहाँ जुड़ती चली जा रही है, वो अपने प्रवास को लिए हुए है। ये एक बात अपने साथ आप स्वीकारोक्ति के रूप में ज़रूर रखिएगा। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज या कोई भी ऐसा कामकाज जहां सीजनल बिजनेस का बेस होता है, वहां पर भी आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशंस रहने वाले होंगे। मकर राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में बेहतरी के आधार आपके साथ में बने हुए हैं। वाणी यहाँ धैर्य के साथ में चले, ये बेहद आवश्यक है। नौकरी पेशा जीवन में आकस्मिक आते हुए मानसिक तनाव शनिदेव प्रधान राशि के जातकों को अव्यवस्थित करने वाले हो सकते हैं, ऐसे एक बात पर भी आप गौर कीजिएगा। और वहीं मकर राशि के जातक यहाँ मेटल संबंधी कामकाज में एब्रप्ट बेसिस के ऊपर कोई भी डिसीजन लेने से बचें। संतान पक्ष हो या फिर गृहस्थ पक्ष, उनकी ओर से कोई भी सुझाव मिलता है, सहज शांति के साथ में उस सुझाव की स्वीकारोक्ति रखें। दोपहर के साथ पनपता हुआ आलस्य निर्णायक कामकाज से आपको दूर करने वाला हो सकता है, वहां आप गौर कीजिएगा। आउटसोर्सिंग और एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में ये पूरा ही दिवस अपनी ताकत को लिए हुए है, तो वहीं गैस्ट्रिक ट्रबल जैसी अप्रोच आज भी आपको सताने वाली हो सकती है, उसे भी आप संभलें। कुंभ राशि, व्यापारिक जीवन में ये समय विशेष आपके लिए उन्नति के प्रखर आधार बनाता जा रहा है। इसी के साथ में फाइनेंशियल गेन की अप्रोच आपके साथ जुड़ी रहने वाली होगी। किसी भी इंटरव्यू की ओर आप जा रहे हैं तो अपनी जो संभावनाएं होती है उसको यहाँ पर बहुत अच्छे से जलमिलाहट के साथ में आप रखने का प्रयास कीजिएगा। यानी आप इस ऑर्गेनाइजेशन को क्या दे सकते हैं, मुखर होकर वो बताने की आवश्यकता रहेंगी। सवाल जो पूछे जा रहे हैं उनके साथ में हम क्या एड ऑन कर सकते हैं जवाब देते हुए, ये आप संभावित तौर अपने साथ लेकर चलें। और वहीं पर घर परिवार के साथ कोई भी यात्रा आप तय कर रहे हैं, जो टाइम बाउंडेड प्रोसेस होता है उसके साथ आप चलिएगा। कोई भी कमिटमेंट आपने जॉब में या बिजनेस में एस्टेब्लिश किया था, कैसे उसकी पूर्णता तक हम अपनी पूरी ही स्थितियों को बनाकर रख सकते हैं, इस एक मूल मंत्र को भी अपने साथ आप अपनाने वाले ज़रूर रहें। और वहीं पर आपसे ये निवेदन हम करना चाहेंगे कि कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में आप पुनः यहाँ अपने भाग्य को आजमाना चाहते हैं, उस और आप गतिमान होने वाले हो सकते हैं, दुविधा नहीं। ये भी ध्यान रखें कि जो स्वयं के जीवन का प्रबंधन होता है वहाँ आपको काफ़ी हद तक एक तरह से पोजीशंस को एस्टेब्लिश करके चलना चाहिए, यानी कि कुल मिलाकर अनुशासन की स्थितियां और साथ ही साथ में प्रोएक्टिव रहकर क्या डिसीजंस ले जा सकते हैं, वहां अपने थॉट प्रोसेस को आप ज़रूर लेकर चलने वाले हों। किसी भी रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं, छोटी छोटी बातें यहाँ आपको रिएक्टिव करने वाले नहीं हो। त्यौहार के समय जो आप अपनी प्रेजेंस को वर्चुअली कुछ लोगों तक एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, जो लोग बहुत पीछे रह चुके हैं, एक फ़ोन कॉल के द्वारा उनको जीवन में जोड़ना चाहते हैं, उस लिहाजा भी ये समय आपके लिए व्यवस्थित है, उस ओर जाने का प्रयास आप ज़रूर करें। मीन राशि, यहाँ सोच में रुग्णता को लेकर चलने से बचिएगा। खान पान के ऊपर नियंत्रण रखने का प्रयास करना आज अतीव आवश्यक रहेगा। शिक्षा संबंधी स्थितियों में भटकाव सामने आ सकते हैं, किंतु कई बार भटकाव की आवश्यकता रहती है, उसके साथ में आप जुड़ कर चलें। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में यहाँ आकस्मिक तौर पर निर्णय लेने पड़ सकते हैं, वो व्यवस्था अपने साथ आप जोड़िएगा। नौकरी पेशा जीवन हो या फिर व्यापारिक जीवन, जो लोग शत्रुवत आधार के साथ में आपको परेशान करते चले जाते हैं, वहाँ से भी कैसे आप स्वयं को संभाल कर चलने वाले होंगे, एक तरह से आप वहाँ पर भी अपनी कॉन्शियस अप्रोच ज़रूर बनाकर रखने वाले हों। इस बात पर गौर करने की आवश्यकता है कि भाइयों और मित्रों के साथ में संबंध बिगड़ने वाले नहीं हो इस त्यौहार के समय विशेष में। और वहीं पर जो आपने अपने लिए अनुशासन के साथ में रूटीन को जो फॉलो करने का प्रयास किया है वो आज भी दूर नहीं हो, इस बात पर भी आप गौर करते चले जाइएगा। एक स्पष्ट बात आपसे और हम यहाँ कहना चाहेंगे कि जो भी अज्ञात भय के सिरे हैं उनको मन के भीतर से पहचान कर दूर हटाने की पूरी पूरी चेष्टाएं आपको करते चले जाना चाहिए। और वहीं पर रचनात्मकता एक अलग सिरे के साथ में आपके भीतर आज स्थापित है, जिसका भी आप फायदा उठाइएगा। तो ये था 17 मार्च 2022 का dainik rashifal. होली का पर्व की आपको अनेकों अनेक शुभकामनाएं। हम वाणी को यही विराम देते हैं, पुनः आपके सम्मुख हाजिर होंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।